Hi guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ आंवले की लौंजी की recipe और इसके आगे आप आम की लौंजी खाना भूल जाएँगे और इसे हम ना ही बॉयल करेंगे और ना ही गोंदेंगे। तो इसके जो सारे ओरिजिनल तत्व हैं, विटामिन हैं, वो उसमें बरकरार रहेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं इस recipe को। आंवले की लौंजी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है 250 ग्राम बिल्कुल ताजे आंवले और इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से साफ से धुल के और एक छलनी में रख दिया है, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो अच्छे से ड्रेन हो जाए। अब मैंने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा पानी रख दिया है। तो फ्रेंड्स हमें इस पानी को उबालना है। पानी में जल्दी उबाल आ जाए इसलिए मैं यहाँ पे ढक्कन लगा दे रही हूँ। तो अभी देखिए फ्रेंड्स जो पानी है यहाँ पे अच्छे से उबल चुका है, इसमें ढेर सारा स्टीम बन चुका है। तो अब मैं इसके अंदर एक स्टैंड सेट कर दे रही हूँ और स्टैंड के ऊपर मैं यहाँ पे जो छलनी का जो जाल होता है उसे मैंने स्टैंड के ऊपर रख दिया। ध्यान रहे कि ये पानी में आपका डिप ना हो। तो अब मैं यहाँ पे मैंने जो आंवलों को लिया था, आंवलों को मैंने जाल के ऊपर में रख दिया है और हमें इसे 10 मिनट तक हाई फ्लेम के ऊपर स्टीम करना है। अब फ्रेंड्स अगर आपके पास जो स्टीम करने का स्टीमर हो तो आप उस पर भी नॉर्मली स्टीम कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे बॉयल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे बॉयल इसलिए नहीं कर रही हूँ ताकि इसकी जो तत्व हैं, जो विटामिन सी का जो अमाउंट है, जो मिनरल्स हैं, वो इसमें बरकरार रहें। तो आप इस तरह से बनाइए तो इसके सारे तत्व इसमें बरकरार रहेंगे। तो अभी देखिए हम इसे 10 मिनट तक ढक के और स्टीम कर लेंगे। तो जब तक फ्रेंड्स ये स्टीम हो रहा है, मैंने एक दूसरी छोटी कढ़ाई ली है और मसाले के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है धनिया, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा मैंने जीरा ले लिया है और 2-3 लाल मिर्ची ले ली है। तो इसे मैं कढ़ाई के अंदर ऐड कर दूँगी और ऐड करने के बाद से आपको इसे लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेना है। तो भुनने से ये क्रंची हो जाएगा और जो लौंजी होती है, लौंजी में हमेशा हम भुना हुआ ही मसाला डालते हैं। तो अभी देखिए जब ये अच्छे से भुन जाए तो आप ना इसे क्या करिए कि इस बर्तन से निकाल के और डायरेक्टली उसमें रख लीजिए जिसमें कि आपको इसे पीसना है। तो मैं यहाँ पे इसे मिक्सर जार के अंदर ऐड करी, थोड़ा सा ये बर्तन गर्म है। अब मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है और इसका पीस के हम पाउडर बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स अमाउंट थोड़ा सा कम था मसाले का, इसलिए बहुत बारीक नहीं पीसा, इसे दरदरा ही पीसते हैं। तो अभी 10 मिनट हो चुका है और देखिए आंवले में अच्छे से बिल्कुल स्टीम लग चुका है। यहाँ पे देखिए आंवला जो है बिल्कुल अच्छे से फटने लगा है। तो इसे आपको प्रॉपर स्टीम देना है और बिल्कुल अच्छे से बॉयल कर लेना, जैसे कि आंवले में आपको दरारें दिख रही हैं उस तरह से दरार आ जानी चाहिए। तब मैंने फ्लेम को ऑफ करके आंवलों को दूसरे बर्तन में निकाल लिया। तो फ्रेंड्स अभी हमें आंवले को थोड़ा सा ठंडा हो जाने देना, जिससे कि हम आसानी से इसे क्या कर सके कि छील के इसका जो बीज है उसे निकाल सके। तो देखिए इस तरह से मैंने छील लिया है, बीज भी बहुत आसानी से अलग हो जाते हैं। तो आप एक आंवले से नॉर्मली छः से सात टुकड़े इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े बना लीजिए। तो देखिए बीज भी बहुत अच्छे से निकल जा रहा है। तो अभी देखिए जितने भी आंवले थे हमने उन्हें बीज से अलग करके इस तरह के पीसेस बना लिए। तो फ्रेंड्स लौंजी बनाते वक्त ना हमें इन्हें क्या करना है, थोड़ा सा मैश कर लेना है। तो मैं यहाँ पे मैशर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो स्पून से भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो आपको इसे ऐसे मैश करना है कि ये पूरी तरह से ना टूटे, थोड़े थोड़े से पीसेस भी रहें और थोड़ा सा ये बारीक भी हो जाए। तो बिल्कुल इस तरह से हमें इसे मैश कर लेना है। तो चलिए अब साइड में रखते हैं और लौंजी बनाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई लिया है, कढ़ाई के अंदर सिर्फ एक टेबल स्पून तक ऑयल ऐड किया है। आप क्वांटिटी के हिसाब से तेल को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल ऐड किया है, आप चाहें तो रिफाइन भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम पंचफोरन ऐड करेंगे, जिसमें मैंने लिया सौंफ, कलौंजी, अजवाइन, जीरा, थोड़ी सी मेथी और राई। तो अभी इन सारी चीज़ों को, पंचफोरन की चीज़ों को मैंने तेल के अंदर ऐड कर दिया है और इसे आप लो फ्लेम पे ही थोड़ा सा जल जाने दें। तो जब ये जल जाए तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है आंवले को, जो हमारा मैश किया हुआ आंवला था। और इसे ऐड करने के बाद से जो है आपको ना इसे हल्का सा भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा आपको टॉस कर लेना है, जिससे कि ये हमारा थोड़ा सा सौंधापन इसमें आंवले में आ जाए। अब देखिए इसे हमने भून लिया है। तो भुनने के बाद से मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ काला नमक। मैं इसमें सफ़ेद नमक का इस्तेमाल नहीं करती, इसलिए मैं काला नमक ही भरपूर क्वांटिटी में ऐड कर दे। साथ ही इसे प्यारा सा कलर देने के लिए मैंने ऐड किया कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी हल्दी। तो फ्रेंड्स अभी ना थोड़ा सा बस आप इसे मिक्स कर लो और मिक्स करने के ठीक बाद हम इसमें अपनी आगे की चीज़ें डालेंगे, अदरवाइज़ ये जो है ना अगर आप इसे ऐसे रखोगे तो ये जल जाएगा। तो मैंने 250 ग्राम आंवला लिया था, तो 250 ग्राम आंवले के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम ही गुड़ ऐड कर दिया है। अब गुड़ को आप ना छोटे-छोटे से पीसेस में बना लीजिए, जिससे कि छोटे पीसेस होंगे तो जैसे ही थोड़ा सा फ्लेम लगेगा तो हमारा जो गुड़ है वो आराम से मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से आप थोड़ा सा चला दीजिए और इस प्रोसेस के दौरान फ्रेंड्स आपको बिल्कुल भी इसे ढकना नहीं है, क्योंकि जब आप ढकते हैं तो स्टीम की वजह से जो पानी आता है वो पानी इसके अंदर चला जाएगा। तो अगर इसमें पानी जाता है तो आप इसे ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके सालों तक नहीं रख सकते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है जो कि मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर किया। तो देखिए बिना ढके मैंने यहाँ पे पूरा जो गुड़ है उसे मैंने मेल्ट कर लिया है और इसके बाद से जब ये मेल्ट हो जाए तो अच्छे से जब मेल्ट हो जाए तो मैंने यहाँ पे एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर दिया। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन इसका टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। अगर आपके घर में लोग इसे खाना पसंद करें तो ज़रूर डालें। और यहाँ पे जो पिसा हुआ मसाला था उसका मैंने आधा ही अमाउंट डाला है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि मैंने तड़के में हींग डाला था, जिसकी वीडियो मैं नहीं शूट कर पाई, तो आप हींग ज़रूर डालें, जिससे कि एक पाचक का भी काम करता है। तो अभी हमने सारी चीज़ों को देखिए मिक्स कर दिया, बहुत ही प्यारा सा कलर आया। तो अब हम फ्लेम को बिल्कुल ऑफ कर देंगे और ऑफ करने के बाद से आप इसे किसी बर्नी में भर के रख दीजिए। आप चाहें तो इसे बीच-बीच में एक दो दिन के लिए धूप दिखा सकते हो, बरसात में आप एक दो बार ज़रूर धूप दिखा दें। और फ्रेंड्स, इसे आप स्टोर करके सालों खाएं। बहुत ही अच्छी recipe है ये और साथ ही हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, recipe कैसी लगी ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching.